भारत में लोकसभा चुनाव के 6 चरण पूरे हो चुके हैं अब अंतिम चरण के लिए मद्दान 1 जून को तै है 1 जून के बाद 4 जून का इंतजार परणाम जानने के लिए रहेगा आप देख रहे हैं रास्थान चोक, मैं हूँ अंकेत तिवारी लोकसभा चुनाव के चठे फेज में सनिवार को 7 राज्यों और एक किंद सासित प्रदेश की 58 सीटों पर वोटिंग शाम 6 बजे खतम हो गई चुनाव आयोक के मताबिक सनिवार को 58 सीटों पर शाम 6 बजे तक 58.82 फीजदी वोटिंग होई सबसे ज़्यादा पश्चिम बंगाल 58.19 फीजदी सबसे कम जम्मू कस्मीर 51.41 फीजदी मतान हुआ पांच फेज में 439 सीटों पर मतान हो चुका है एक जून को आखरी 57 सीटों पर वोटिंग होगी पश्चिम बंगाल के जहर ग्राम से भाजपा उमीद्वार पनंत टूडू पर हमला हुआ पत्थर लगने से उनका सुरक्षा कर्मी घायल हो गया मद्दाताओं को धमकाये जाने की शिकायत मिलने के बाद टूडू गर बेटा में एक बूत का दोरा कर रहे थे पर अब टूडू की कार में भी तोड़ फोड की गई है भाजपा ने टीमसी पर हमले का आरोप लगाया है वहीं जम्मू कस्मीर के अनंतनाग राजोरी से पीडीपी की पत्याशी महवूवा मुफती धरने पर बैट गई उन्होंने EVM के साथ छेड़चाड और मॉबाइल फोन का आउटगोइंग बंद करने का आरोप लगाया है चुटपुट गटनाओं के बाद सब शांती से मद्दान प्रक्रिया पूरी हुई दिल्ली की साथ उत्रप्रदेश की 14 हरियाना की सभी 10 सीटे बिहार और पस्चिम बंगाल की 88, ओडिशा की 6 और जारखंड की 4 सीटे जम्मू कस्मीर की एक लोगसभा सीटों पर चठे चरनमे वोटिंग हुई है उत्रप्रदेश में 54.2, हरियाना में 58.6, बिहार में 52.80, पस्चिम बंगाल में 58.19 जम्मू कस्मीर में 51.41, दिल्ली में 54.31, ओडिसा में 69.72, जारखंड में 62.13, प्रतिशत मत्दान हुआ है शाम 6 बजे तक के आकड़े हैं, अंतिम आकड़े चुनावायोग जब जारी करेगा तो भी आपको बताएंगे 2019 में इन सीटों पर सबसे ज़्यादा भाजपा के पास 40 सीटे थी, बसपा के पास 4, बीजेडी के पास 4, सपा के पास 1, जद्यू के पास 3, टी-एमसी के पास 3, एलजेपी और आजसू ने 1-1 सीटे जीती थी कॉंग्रेस और आपको इस पूरे चरण में एक भी सीट नहीं मिली थी, इस बार इंडिया गटबंदन के जरिये मजबूत दावेदारी वो भी दर्शा रहे हैं इसी के साथ देश में 486 लोगसभा सीटो परमदान प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, अंतिम चरण में 57 सीटो परमदान सेश है, इनमें प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी का लोगसभा छेतर वारा नसी भी शामिल है साथ ही देश में लोगतंत्र के साथो चरण की हर अपडेट राजस्थान चोक ने आप तक पहुच आई है, कमेंट बोक्स में आप बताईएगा कि देश में सरकार किसकी बनने जा रही है हिलाल के लिए दीजिये इजादत, फिर मिलेंगे खास हो रहे हैं मुद्दे के साथ, नमस्कार